नमस्कार साथियों, मैं मोनिका झाझड़िया आपका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel career bnao पर, और साथ में ही अपने सुपर 50 क्वेश्चंस वाले बैच में। जैसे कि अपने पीछे क्वेश्चंस हो चुके हैं 25 25 क्वेश्चन आज, वो कल की क्लास लंबी खिंच गई थी इसलिए फिर मैंने सोचा बच्चे बोर हो जाएंगे, बोलेंगे मैम क्या एक घंटे की मैराथन ले रहे हो क्या आप, है ना। तो सोचा 25 क्वेश्चन कल की क्लास में करवा देते हैं। अपन को कोर्स टाइम से पहले कंप्लीट कराना है, वो करवा देंगे, don't worry, रुको जरा, है ना, वो वाला डायलॉग। अपना मेमोरी एक्सप्रेस के लगभग हो चुके हैं 75 क्वेश्चन, 75 नहीं 25 वो हो गए, 50 क्वेश्चन हो चुके हैं, बाकी ये 25 क्वेश्चन आज आ जाएंगे। इसके बाहर एक भी क्वेश्चन आ जाए तो मुझे बता देना। हाँ ऐसे मत बोलना मैम इसकी लैंग्वेज चेंज आ गई थी, वो मेरी कोई गलती नहीं है। बाकी का मैंने तो देखो भाई मेरी तरफ से जितने क्वेश्चन बने वो सारे के सारे उठा के ला दिए, इसके अलावा जितने प्रीवियस ईयर्स में थे वो क्वेश्चन ला दिए। इसके बाद में कुछ आता है तो फिर तो एग्जामिनर का खात्मा करना पड़ेगा अपन को, है ना, अपन कुछ नहीं कर सकते भाई उसके अंदर। देखो मेरी तरफ से जितना हो सकता है वो मैंने किया है, अब वो तो मैं नहीं बोल सकती 100 आउट ऑफ 100 मेरी वजह से आ जाएंगे, बट 99 मैं गारंटी लेती हूँ 99% अपने कंटेंट में से बाहर कुछ नहीं आएगा, ये पढ़ लेना काफ़ी है, ठीक है। इसी के साथ टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अपनी नेक्स्ट क्लास में बढ़ेंगे, ऐसे ही मजे के साथ क्लास कंप्लीट कर लेंगे। छोटी सी क्लास है आज की, 25 क्वेश्चन की बात है, फटाफट कर लेते हैं। चलो अब आंसर आज के 25 क्वेश्चंस, क्योंकि ये वो क्वेश्चंस है जो पीछे हो चुके हैं, उन्हीं का मतलब लैंग्वेज चेंज होके आई है, तो उन क्वेश्चंस को आप आंसर देंगे भाई। मेरा आंसर का वेट नहीं करना है, आपका आंसर मेरे से पहले आना चाहिए ना, एकदम चुटकियों के हिसाब से आंसर आना चाहिए। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने रखा जाता है, ये ये क्वेश्चन आपका हजार रुपए के लिए, हजार रुपए होंगे आपके इस क्वेश्चन को सही देते ही। हाँ, तो सीडी किस प्रकार की मेमोरी है? सीडी किस प्रकार की मेमोरी है? क्या इंटरनल मेमोरी है, एक्सटर्नल मेमोरी है, सहायक मेमोरी है, या इनमें से कोई नहीं? तो सीडी आपकी किस प्रकार की मेमोरी है भाई, फटाफट बताओगे। बिल्कुल भाई, आपकी सीडी है वो सहायक मेमोरी है, सहायता करने वाली है, और जो सहायता वो करती है उनको एक्सटर्नल मेमोरी भी बोला जाता है। आपका बी और सी सही हो जाता है, यहाँ दोनों सही हैं। बी आपकी, ये सीडी आपकी एक्सटर्नल भी होती है और सहायक भी होती है। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्वेश्चंस का। और अगर आपको ऑप्शन सिर्फ एक करना हो तो आपको कौन सा करना होगा? एज यूजुअल मैं बोलती हूँ सहायक है। क्या है? सहायक मेमोरी है सीडी। बाकी के अगर आपके पास ऑप्शन ये आए कि भाई A B, B C, C D या फिर इन दो में से कैसे भी बना के आ जाए तो ये दोनों कर देना, वरना आपका सहायक मेमोरी को प्राथमिकता अधिक देनी है। इसके साथ अपन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े और ये क्वेश्चन आप सही करते ही आपको मिलेंगे 2000 रुपए।
निम्नलिखित में से कौन रैम का भाग नहीं है? कौन सा रैम का भाग नहीं है? भाई ये सा लिखने के लिए सर को जोर आ रहा था शायद। निम्नलिखित में से कौन सा रैम का भाग नहीं है? मेगाबाइट, बत्तीस मेगाबाइट, चौसठ मेगाबाइट, पाँच सौ चौहत्तर मेगाबाइट। ये मैंने करवाया था, मेरे को याद है। बताओ कौन सा है? ए बी सी डी। फटाफट आंसर आना चाहिए। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री। क्या आप हेल्पलाइन लेना चाहेंगे? नहीं, क्योंकि हमें आंसर आता है पाँच सौ चौहत्तर। अरे क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लेना, नहीं है पूछा है। मैंने ये लास्ट क्लास में भी बोला था क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाओगे भाई, आंसर्स आपको सारे आते हैं, क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ा तो कुछ नहीं आता है ना। तो वही चीज़ है इधर, आपको क्वेश्चन ढंग से पूछना है। इसमें पूछा है कि कौन सा भाग नहीं है, तो पाँच सौ चौहत्तर मेगाबाइट की कोई रैम नहीं है, ठीक है ना। इसी के साथ ये आंसर भी किसी ने नहीं दिया। इसके अगले के साथ बढ़ते हुए आपका अगला क्वेश्चन है तीन हजार रुपए का। सीडी रोम का उपयोग कहाँ होता है? सीडी रोम का उपयोग कहाँ होता है? उससे पहले सीडी रोम की फुल फॉर्म रख दी जाए। सीडी रोम, मेरे को सर ने बोला मैम इस पेन से आपकी राइटिंग दिखती नहीं है या फिर वर्ड्स दिखते नहीं है, तो चलो कलर चेंज करते हैं। क्या करूं? सीडी रोम, सी का कॉम्पैक्ट, डी से डिस्क, आर से रीड, ओ से ओनली, एम से मेमोरी। भाई अब तो नींदों में भी मेरे को है ना, इन दो तीन दिन में है ना, सपनों में आपकी ये मेमोरी मेमोरी घूम रही है, रैम रोम रैम रोम ये चलता रहता है। इतने क्वेश्चंस करवा दिए कि एक चीज के आप लोगों को ऐसे वो नहीं हुआ अभी तक। अरे मैं मानता है, मैं कितनी बार बताओगे, फिर भी आप देखना एग्जाम हो जाएगा ना तब आओगे मैम ये क्वेश्चन थोड़ा सा ऐसे आ गया था, आपने करवाया नहीं था। अगर एग्जाम की मिठाई इस बार दिल्ली पुलिस में कम्प्यूटर में, मेरे को और सब्जेक्ट का नहीं पता, लेकिन कम्प्यूटर में अगर क्वेश्चन गलत करके आ गए ना तो छोड़ देना पढ़ाई, फिर इतना पढ़ाने के बाद में भी गलत करके आते हो, ठीक है। सीडी रोम का उपयोग कहाँ होता है, किस लिए करते हैं? कॉम्पैक्ट डिस्क को पढ़ने के लिए, संगीत सुनने के लिए, गेम खेलने के लिए, किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए। बिल्कुल गेम खेलते हैं सीडी में? नहीं। गाने सुनते हैं? सुनते हैं, लेकिन वो सीडी दूसरी थी। ये कॉम्पैक्ट डिस्क को पढ़ने के लिए आपका ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाता है। I hope आपका आंसर सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। कम्प्यूटर को, कम्प्यूटर का कौन सा भाग फाइल की केवल अस्थायी स्टोरेज उपलब्ध कराता है? अस्थायी, क्या अस्थायी, या फिर बोले तो वोलेटाइल, बोले तो हाँ फटाफट टेम्परेरी।
टेम्परेरी। हाँ तो बताइए कौन सा उसमें से? रोम नहीं, रोम में परमानेंट होता है। हार्ड, हार्ड ड्राइव बिल्कुल नहीं परमानेंट, मदरबोर्ड बिल्कुल नहीं परमानेंट, बचा कौन सा? रैम। रैम आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है सीडी रोम का। सीडी रोम क्या है? सीडी रोम की फुल फॉर्म पूछी है, अभी मैंने बताई है। Compact disk read only memory, core disk read only memory. भाई कोर जैसा तो अपन ने कुछ पढ़ा ही नहीं था, option cancel out. Circular disk नहीं पढ़ा अपन ने ऐसा भी, और इनमें से कोई नहीं, ऐसा तो हो नहीं सकता। आपका ऑप्शन नंबर एक यहाँ सही हो जाता है, आपने जीत लिए पांच हजार रुपए। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई क्या है? भाई स्टोरेज, कोई चीज की डेटा को आप स्टोर करते हैं तो वो किस में स्टोर होती है? आपकी बाइट में, बिट में, बग में, मीटर में, आपकी बाइट में, कंप्यूटर के अंदर बाइट में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर हार्डवेयर के आंकड़ों को अधिक मात्रा में स्टोर कर सकता है? ठीक है, अधिक मात्रा में डेटा को स्टोर करता है वो कौन से हैं? मैग्नेटिक टेप या मैग्नेटिक डिस्क, ए और बी दोनों, या फिर पेन ड्राइव। बिल्कुल आपका ए और बी, आपकी मैग्नेटिक टेप या मैग्नेटिक डिस्क या फिर डिस्क आपकी अधिक मात्रा में स्टोर करती है डेटा को। ठीक है, आपका नम यहाँ सी ऑप्शन हो जाता है। साथ साथ में भाई स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। स्क्रीनशॉट तो वैसे भी फोटो इतनी पड़ी है, पता नहीं किस किस की चैट के स्क्रीनशॉट्स हैं, पता नहीं किस किस चीज़ के स्क्रीनशॉट है, उनकी जगह इनको भी रख दीजिएगा, क्या जाता है। साथ साथ में क्वेश्चन उतार लेना है, ऐसे नहीं है पीडीएफ का वेट करते रहो, कुछ नहीं देने वाले मैं पीडीएफ वीडीएफ। यहाँ जब मैं पढ़ा रही हूँ मैं यहाँ खड़े होके इतनी देर से, तो मैं फालतू में पढ़ा रही हूँ, साथ साथ में क्वेश्चन लिखने में जोर आ रहा है क्या? क्वेश्चन लिखो भाई। मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? लॉजिक से, कंट्रोलर से, स्टोरेज से, इनपुट से। मेमोरी आपका दिमाग, दिमाग में क्या होता है? स्टोर, स्टोर होता है मतलब स्टोरेज। जैसे कि अभी अपने दिमाग में दिल्ली पुलिस स्टोर हो रखी है और काफी लोगों ने तो बस ऐसे सोच लिया होगा, इतने मोटिवेट हो गए हैं कि बस अब तो किताब फाड़ के रख देंगे, है ना। और कल मैंने बोला था आपको कि भाई ना दो महीने के अंदर कोर्स, ढाई महीने में कोर्स कंप्लीट करो, डेढ़ महीने रिवीजन मारना है और दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन हो जाएगा। बस उस दिन कल से तो बस ऐसे हो गया होगा, बस मैम कर देंगे अब तो, देखो आप देखते जाओ, है ना। I hope ये कॉन्फिडेंस आपका एग्जाम तक बना रहे, क्योंकि ऐसे कॉन्फिडेंस अक्सर क्षण भर के होते हैं, ठीक है ना। वो बोलते हैं ना, दूसरे जब आपको कॉन्फिडेंस दिलाते हैं ना वो क्षण भर के होते हैं, जब खुद से कॉन्फिडेंस आने लग जाए ना वो आपको सक्सेस दिला कर जाता है। तो खुद से कॉन्फिडेंस लेके आइए, है ना। तो दिल्ली पुलिस की भाई मिठाई लेके आना है, देखो मैं इतनी बार बोल चुकी हूँ मिठाई का पक्का लेके आना, और रसगुल्ले लेके आना, मेरे को ज्यादा फेवरेट वो है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े तो निम्नलिखित में से सबसे कॉमन स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? निम्नलिखित में से सबसे कॉमन स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? परसिस्टेंट, ऑप्टिकल, मैग्नेटिक और फ्लैश।
भाई जो बार बार मतलब मैंने बोला था आपको कि जो मैग्नेटिक मेमोरी थी आप फिर बोले मैग्नेटिक स्टोरेज थी आपकी, वो शुरू से यूज की जा रही थी, है ना। तो वो एक मतलब कॉमन बन गई थी, शुरू शुरुआत में ही मैग्नेटिक लेके आ गए थे, या दो दो जनरेशन तक आपकी मैग्नेटिक ही चली थी। तो निम्नलिखित में से सबसे कॉमन स्टोरेज डिवाइस की बात की जाए तो उसमें मैग्नेटिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मैग्नेटिक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ आपका। अगला क्वेश्चन है, सीडी से आप क्या कर सकते हैं? सीडी से क्या करेंगे भाई? डांस, चाइल्ड डांस, सी से चाइल्ड डांस, है ना। डांस करेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे, पढ़ और लिखेंगे, पढ़ेंगे भी और लिखेंगे भी, और इनमें से कुछ नहीं करेंगे हम, सोएंगे वेले लोगों की तरह, जैसे कि अब सो रहे हैं, मैम फालतू के बक्के जा रहे हैं, हम सो के सुन रहे हैं कहानी की तरह, है ना। चलो भाई ये भी अच्छी बात है, सुन तो रहे हो एटलीस्ट। तो बताओ सीडी से आप क्या कर सकते हैं? पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, पढ़ और लिख सकते हैं, इनमें से कुछ नहीं कर सकते। तो मैंने बताया था सीडी पर आप लिख भी सकते हो और पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। अगला है, कंप्यूटर को सेव और बंद करने के बाद आपका डाटा कहाँ होगा? आपका कंप्यूटर है, उसमें डाटा को अगर आप सेव कर दें फिर उसको बंद कर दें तो वो डाटा आपका कहाँ जाएगा? वो आपका डाटा चला जाता है सेकेंडरी स्टोरेज में। कहाँ जाता है? सेकेंडरी स्टोरेज में। अगला है, किसी स्टोरेज मीडियम में स्टोर की जा सकने वाली डाटा की अधिकतम मात्रा क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है मैग्नेटिक स्टोरेज, दूसरा ऑप्शन है ऑप्टिकल स्टोरेज, तीसरा ऑप्शन है सॉलिड स्टेट स्टोरेज, चौथा ऑप्शन है स्टोरेज क्षमता। बिल्कुल, अगर आप किसी चीज की, अगर आप बोले कि भाई मेरे को याद ज़्यादा होता है, मतलब अपनी क्लास में होते हैं भाई ऐसे बोलते हैं ना दिमाग सबका एक जैसा होता नहीं, बिल्कुल नहीं होता। किसी को भाई धीरे याद होता है, किसी को जल्दी याद होता है, बस वो फ़र्क है यूज़ करने पे कि भाई कई तो बैठे रहते हैं सुनने बाठे की तरह, है ना। तो वो बोलते हैं ना जितना ज़्यादा यूज़ करोगे उतना ही ज़्यादा वो हो जाएगा, आपका दिमाग एक्टिव रहता है ना। अक्सर सक्सेस वही लोग पाते हैं जिनको अक्सर लोग पागल कहते हैं, बदमाश कहते हैं या फिर शैतान कहते हैं, है ना, क्योंकि उन लोगों का दिमाग फुर्तीला होता है, एनी टाइम एक्टिव रहता है, और एक्टिव रहने वाले दिमाग स्टोरेज ज़्यादा करते हैं, है ना। तो ऐसे नहीं कि पूरे दिन किताबों में लगे रहो भाई, खेलना कूदना भी है, इतना भी नहीं कि एग्जाम निकल जाए और आप खेलते रह जाओ, है ना। तो आपका यहाँ क्या हो जाएगा, अधिकतम स्टोरेज करने की क्षमता को क्या कहेंगे? स्टोरेज क्षमता, स्टोरेज क्षमता या कैपेसिटी वो बोलेंगे, स्टोरेज कैपेसिटी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी डिवाइस डाटा और प्रोग्राम के बीच अंतर समझ समझा सकती है?
कौन सी डिवाइस डाटा और प्रोग्राम के बीच में जो अंतर है उसको समझाती है? इनपुट डिवाइस बिल्कुल नहीं, आउटपुट भी नहीं, मेमोरी में डाटा स्टोर होता है, समझाती नहीं है। आपका जो माइक्रो प्रोसेसर है वो आपको इनके बीच में अंतर समझाएगा। ये क्वेश्चन हाईलाइट कर लीजिएगा, बार बार आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है, जब प्रोसेसर उनका प्रयोग करता है तब डाटा और प्रोग्राम कहाँ रखे जाते हैं? ये भाई क्वेश्चन में थोड़ा गड़बड़ाहट लग रहा है मेरे को, चलो इसको स्किप कर दीजिएगा भाई, क्वेश्चन थोड़ा अजीब सा लग रहा है। हम्म, डीवीडी उदाहरण है। डीवीडी किसका उदाहरण है? हार्ड डिस्क का, ऑप्टिकल डिस्क का, आउटपुट डिस्क का, सॉलिड स्टेट स्टोरेज डिवाइस का। जी बिल्कुल, मैंने आपको बताया था ऑप्टिकल डिस्क के एग्जाम्पल कौन कौन से थे? सीडी, डीवीडी, बीआरडी। बीआरडी की फुल फॉर्म क्या थी रे? कमेंट करके बताओ, बीआरडी की फुल फॉर्म क्या थी? ठीक है, तो डीवीडी किसका एग्जाम्पल हो जाता है आपका? Option number B, optical disc का। अगला क्वेश्चन है अपना, कम्प्यूटर का कौन सा भाग सूचना को स्टोर करने में सहायक होता है? कम्प्यूटर का कौन सा भाग सूचना को स्टोर करने में सहायक होता है? ये रम्मा कौन है भाई? सीपीयू? बिल्कुल नहीं। तो सूचना को कौन स्टोर करता है? सूचना को स्टोर कौन करता है? फटाफट बताओ। अब इसका आंसर दे दो, इतनी बार बता दिया मैंने, ये कम से कम भी तीन बार आ गए ये। हाल ही में आप कोई काम कर रहे हैं तो वो कहाँ जाता है आपका? रैम में। और डेटा आपकी स्टोर होती है वो कहाँ होती है आपकी? रोम में। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? परमानेंट स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? Floppy disk, monitor, case, hard disk. Monitor होगा क्या भाई? Cancel out. Hard disk, floppy disk और केस। केस होगा क्या? पहले तो मेरे को केस का बताओ, केस होगा क्या?
केस होगा क्या? अरे नहीं होगा, केस तो सीपीयू और रैम के बीच में काम करता है। फ्लॉपी डिस्क बिल्कुल नहीं, स्थायी नहीं, इसमें आ जाएगा आपका हार्ड डिस्क। एक मिनट रुकना, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट का टाइम दीजिएगा। हम्म, स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है? स्थायी स्टोरेज डिवाइस कौन सी है भैया आपके? इसमें दो दो ऑप्शन क्यों डाले हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा अब इसमें। या तो ऑप्शन ऐसे आएगा आपके पास, देखो मैं ऑप्शन देती हूँ आपको, ए और बी, बी और सी, आपका ए, फिर ए और डी, आपके पास ये चार ऑप्शन है, इनमें से दीजिएगा जवाब, इसमें जवाब देना आपको। तो आपका यहाँ ऑप्शन ए और डी होता है, क्योंकि मैंने देखो प्रीवियस में बताया आपको हार्ड डिस्क और फ्लॉपी डिस्क आपकी स्टोरेज डिवाइस होती है। कौन से मीडिया में यूजर डाटा को एक से ज्यादा बार स्टोर करने की क्षमता है? कौन से मीडिया में यूजर को एक से ज्यादा बार डेटा को स्टोर करने की क्षमता है? बताइए। सीडी राइटेबल क्या था, सीडी रीराइटेबल क्या था, जिप डिस्क क्या है और ऑप्टिक डिस्क क्या है। अब इसमें देखो एक से ज्यादा बार डेटा को स्टोर करने का मतलब क्या है, उसमें एक से ज्यादा बार आप परिवर्तन कर सकते हैं, मतलब कोई डेटा आपको पसंद नहीं आया उसको इरेज करके उसमें आप रीराइट कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं। ये चीज मैंने आपको उस दिन पढ़ाई तब बताई थी कि भाई एक ही ऐसी है सीडी के अंदर पार्ट जो आप जिसके अंदर चेंज कर सकते हैं, वो कौन सी है, रीराइटेबल। तो यहाँ आपका ऑप्शन कौन सा हो जाता है, सीडी री रीराइटेबल। अगले ऑप्शन की तरफ बढ़े। सीडी सूचनाओं को किसके द्वारा लिखित और पढ़, पढ़, लिखा और पढ़ा जाता है?
मैंने क्या बोला था, सीडी के ऊपर अगर अपन लिखते हैं तो किसकी हेल्प से लिखेंगे, लेजर लाइट की तरह, लेजर लाइट की वजह से या लेजर लाइट की हेल्प से। तो यहाँ लेजर लाइट तो ऑप्शन में नहीं है, तो आपको ये नहीं सोचना कि इनमें से कोई नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं का तो ऑप्शन नहीं है, तो इसका मतलब है आपको इनमें से एक चुनना है, तो ये दोनों तो नहीं होंगे, आएगा तो लाइट में। तो आपका रेड लाइट है, इसका भी उसमें नोट्स में ऐड कर लीजिएगा, लेजर लाइट या रेड लाइट की हेल्प से आप इसकी सूचनाओं को लिखिया पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब पावर ऑफ की जाती है तो कैच और प्रमुख मेमोरी अपने कंटेंट खो देती है, वे हैं। खो देना मतलब टेम्परेरी, मतलब आपका टेम्परेरी, टेम्परेरी मतलब आपका वोलेटाइल, और वोलेटाइल मतलब अस्थाई, अस्थाई मतलब आपकी रैम, ऐसे याद रखना है। तो बताओ जो खो देती है वो क्या हो जाएगी आपकी वोलेटाइल, क्या हो जाएगी वोलेटाइल। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण है, कौन सा, ये सा शायद मिला नहीं है, ऑपरेटर सर को बोलना पड़ेगा, है ना। हाँ, तो निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण है, चुंबकीय disc, magnetic disc, tips, DVD या इन, इनमें सभी। आपकी जो मैग्नेटिक डिस्क है उसको स्टोरेज डिवाइस बोलते हैं। शुरुआत का जो स्टोरेज डिवाइस आया था वो कौन सा था आपका, मैग्नेटिक डिस्क। निम्नलिखित में से कौन ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण क्या थे भाई, सीडी, डीवीडी और बीआरडी। कॉम्पैक्ट डिस्क, आपका कॉम्पैक्ट डिस्क, डी का क्या था, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, और बीआरडी का ब्लू रे डिस्क, आपको बोला था लिखने को कमेंट में। तो आपका इनमें से कौन सा होगा, मेमोरी डिस्क नहीं है, मैग्नेटिक भी नहीं दे रखा, डाटाबेस डिस्क भी नहीं दे रखा, तो कौन सा हो जाएगा यहाँ, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है, डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित, ये मैंने परसों की क्लास में बताया था, डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में विभाजित करने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलेंगे, हाँ क्या बोलेंगे, फॉर्मेटिंग। क्या बोलेंगे, फॉर्मेटिंग।
हम्म अगला क्वेश्चन है, डिस्क के उस कंटेंट को क्या कहते हैं जो विनिर्माण के समय रिकॉर्ड किया गया हो और उसे प्रयोक्ता परिवर्तित या इनरेज नहीं कर सकता? बताइए भाई। केवल मेमोरी होगा, केवल राइट होगा, नहीं। बताओ इसका आंसर बताओ फटाफट। परसों की क्लास में बताया था, परसों की क्लास लास्ट क्लास थी आपकी, उसमें मैंने बताया था। तो केवल मेमोरी, मेमोरी का तो यहाँ कोई लेन देन नहीं होगा। केवल राइटेबल ऐसा भी कुछ नहीं था। अब उसमें था केवल रीड, मतलब सीडीआर, सीडीआर जिसके अंदर रीड किया जाता है, या फिर केवल रन, ये तो ऑप्शन में ही नहीं था। तो यहाँ आपका केवल रीड हो जाएगा। पढ़ा था परसों की क्लास। कम्प्यूटर के स्पेस को क्या कहते हैं जिसमें डाटा लोड होता है और काम करता है? आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का नहीं, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, इसके बारे में कुछ नहीं करवाने वाली इस चैप्टर में। मेरी तरफ से ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, आपकी तरफ से भगवान जाने कब कर लोगे। बाकी का ये लास्ट क्वेश्चन है और इसका आंसर आप लोग देंगे। कम्प्यूटर के स्पेस को क्या कहते हैं जिसमें डाटा लोड हो या फिर डाटा लोड होता है या फिर काम करता है? बिल्कुल रैम के अंदर अभी जैसे आप बार बार मैं एक ही एग्जांपल दे रही हूँ, आप कोई काम करते हैं, मतलब कोई डाटा आप लोड करते हैं और उसमें कोई काम करते हैं, तो वो कौन से होते हैं आपके रोम होते हैं या नहीं? रोम में तो सेव होता है। केस मेमोरी, केस मेमोरी आपका सीपीयू के लिए काम करता है और सीपीयू, सीपीयू अपना प्रोसेस करता है, लेकिन लोड करना डेटा को ये सब काम सीपीयू के नहीं होते, तो वो किसका हो जाता है आपका रैम का हो जाता है। यह लीजिए मेरी तरफ से आपका मेमोरी चैप्टर कंप्लीट हो गया, आपकी याददाश्त कंप्लीट करवा दी है मैंने। अब आपके याद कितना रहा उसमें आप जानो। मेरी तरफ से मैंने हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड दे दिया, आप अपनी तरफ से कितना देते हैं वो आप पे है, वो आपका एग्जाम बता देगा। और वही देखो संडे को लाइव आ रहे हैं, उसके साथ में आप बता दीजिएगा कि भाई क्या क्या आपको चेंजमेंट चाहिए। और दिल्ली पुलिस का बैच अभी मैं सोच रही हूँ, अभी हम प्लानिंग कर रहे हैं, कंफर्म की नहीं है, कि आपके लिए जो लुसेंट है, लुसेंट से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, मतलब लगभग क्वेश्चन लुसेंट से ही आ जाते हैं, मतलब दिल्ली पुलिस वगैरह में, आपके जीडी वगैरह में, एमटीएस में, इनमें लुसेंट ही सफिशियंट होती है वैसे तो मेरे अकॉर्डिंग। तो मैं सोच रही हूँ लुसेंट का मैराथन लेके आ जाएं, या फिर बोले तो मैराथन तो नहीं बोलेंगे हम, कि लुसेंट है ना, लुसेंट का आपका लाइन टू लाइन करवा दे। ऐसे नहीं कि उसमें लाइन लिखी हुई है वो लाइन आपको लिखवा दे, ऐसा नहीं, मतलब उसका सार आपको ला के दे दे, समरी ला के दे दे। तो अभी देखते हैं कब से शुरू करें, लेकिन दिल्ली पुलिस का आपका एग्जाम आने से पहले वो कर देंगे। इसके अलावा आपको 5 टॉपिक कंप्लीट हो गए मेरी तरफ से, आई होप आप लोगों ने भी कंप्लीट कर लिए होंगे। और अगला अपना चैप्टर कल रहेगा हार्डवेयर। और हार्डवेयर क्या होते हैं ये सब अपन ने अपनी सेकंड और थर्ड क्लास में देख लिया था। बाकी का अपन कल की क्लास में इसका जीरो टू लास्ट लेवल तक पढ़ लेंगे, उसके बाद में इनपुट आउटपुट वो वगैरह सब आ जाएगा इसके अंदर, वो करेंगे अपन नेक्स्ट क्लास में। यहाँ अपनी क्लास खत्म होती है। बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही सपोर्ट करते रहे, ऐसे ही हमारे साथ बने रहे।